Hello everyone, welcome back to our channel. तो इस सीरीज़ में हम पढ़ रहे हैं thermodynamics सेकेंड, जिसमें हम पहले ही चौदह वीडियो में ये वाला चैप्टर कंप्लीट कर रहे हैं और ये हमारा पंद्रह वीडियो है, पंद्रहवां वीडियो है, जिसमें आज हम पढ़ेंगे Gibbs Helmholtz समीकरण के अनुप्रयोग, application of Gibbs Helmholtz equation. तो देखिए यहाँ पे, ये यहाँ पे लिख लीजिएगा equation. तो ये एक नया क्वेश्चन है कि Gibbs Helmholtz समीकरण के अनुप्रयोग लिखिए करके पूछता है दो या तीन या चार नंबर के रूप में। तो हम पढ़ेंगे इसके अनुप्रयोग। तो स्टार्ट करते हैं। और इसके पहले जो जितना भी वीडियो हम पढ़ चुके हैं, जितने भी लेक्चर कर लिए हैं, उसका आपको लिंक मिल जाएगा इसी चैनल के डिस्क्रिप्शन में, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या चैनल में प्लेलिस्ट में उपलब्ध है। तो स्टार्ट करते हैं Gibbs Helmholtz समीकरण के अनुप्रयोग को। तो क्या बोला गया है, किसी सेल अभिक्रिया के लिए अभिक्रिया ऊष्मा में परिवर्तन, heat change in the reaction की गणना Gibbs Helmholtz समीकरण से किया जा सकता है यदि सेल का विद्युत वाहक बल तथा ताप गुणांक ज्ञात हो। अगर ताप गुणांक और क्या ज्ञात हो, विद्युत वाहक बल ज्ञात हो, तो हम इसका कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर सुधारिए गुणांक करके, तो देखते हैं कि कैसे कर सकते हैं। तो सेल अभिक्रिया में जो भी रहता है आपका, यहाँ पे लिखते हैं सेल अभिक्रिया के लिए मुक्त ऊर्जा में परिवर्तन, जो भी आप इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में हम पढ़े हैं उसके लिए बोला गया है सेल अभिक्रिया के लिए मुक्त ऊर्जा में परिवर्तन, जो मुक्त ऊर्जा लिए हैं उसका तो क्या होता है, del G is equals to minus N F E. Cell अभिक्रिया के लिए मुक्त ऊर्जा में परिवर्तन हमारा ये समीकरण है। तो ये एफ क्या है, एन क्या है, उसको लिख लेते हैं। एफ ये क्या क्या है तो देखते हैं। एफ क्या है हमारा, सेल का विद्युत वाहक बल, विद्युत वाहक बल, और आपका एफ क्या है, वन फैराडे, मतलब कि कितना होता है nine six five zero zero coulomb, Faraday नियतांक भी बोला जाता है। और एन क्या है, सॉरी ये एफ नहीं है, ई है, F is equals to Faraday है और is equals to cell का विद्युत वाहक बल है। और एन क्या है आपका, सेल अभिक्रिया में प्रयुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या, लिख सकते हैं सेल अभिक्रिया में प्रयुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या, इलेक्ट्रॉनों की संख्या, number of electron involve in a cell reaction. तो अब हम पढ़े हैं एक, क्या पढ़े हैं, Gibbs helmholtz समीकरण लिख सकते हैं, Gibbs Helmholtz समीकरण से। तो क्या समीकरण पढ़े हैं, पहला और दूसरा रूप। तो यहाँ पे पहला रूप काम आएगा आपका, दूसरा रूप यहाँ पे काम नहीं आएगा। तो क्या है हमारा पहला रूप, del G equal to del H plus T और D del G by D T और कांस्टेंट क्या था हमारा, पी। ये Gibbs Helmholtz समीकरण का पहला रूप है, तो यही काम आएगा। तो इसी समीकरण में del G is equals to minus N F जो अभी पहले हम निकाले हैं उसमें रखते हैं। तो देखिए डेल जी लेफ्ट साइड और डेल जी यहाँ पे भी लेफ्ट साइड दोनों बराबर है, तो equation वन एंड टू से चलो इसको मान लेते हैं equation नंबर वन और इसको मान लेते हैं equation नंबर टू। तो यहाँ पे लिख सकते हैं हम equation वन एंड टू से दोनों का लेफ्ट साइड बराबर है तो राइट साइड को बराबर कर सकते हैं हम। तो क्या हो जाएगा हमारा, लिखते हैं यहाँ पे minus N F E equal del H plus T D del G by D T और कांस्टेंट क्या है, पी। ये हुआ। तो हम डेल जी का मान अब यहाँ पे del G is equal to क्या पढ़े हैं, माइनस एन एफ ई। तो आप डेल जी का मान सीधा यहाँ पे पुट कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे डेल जी का मान इतना है तो यहाँ पे भी रख सकते हैं, यहाँ पे तो रखे हैं कि हमारा दोनों साइड बराबर, लेफ्ट साइड बराबर है, दोनों को हम बराबर किए थे, तो यहाँ पे भी मान रख सकते हैं। तो यहाँ पे मान रखेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा, minus N F E equal to del H plus T D क्या हो जाएगा, माइनस एन एफ ई और ये डी टी और कांस्टेंट क्या हो जाएगा, पी हो जाएगा। ये हुआ। तो अब इसमें क्या करेंगे, जो कांस्टेंट है उसको बाहर निकालते हैं। तो क्या क्या कांस्टेंट है देखो, क्या लिख देंगे यहाँ पे, देखिए डेल एच प्लस टी और टी के जगह में पहले क्या क्या है उसको देखें, इसको माइनस नहीं होगा, सॉरी प्लस नहीं होगा, ये देखिए ये माइनस बाहर आकर माइनस साइन ले लेगा और ये एन और एफ यहाँ पे फिलहाल अभी बाहर निकाल देते हैं और अंदर क्या बचा, D E by D T और कांस्टेंट पी बचा है। ये हुआ। अब क्या करेंगे कि इधर क्या था हमारा माइनस एन एफ ई, तो डेल एच को एक साइड रख देते हैं, डेल एच इक्वल टू क्या हो जाएगा, minus N F E plus N F T और D E by D T constant P. ये हमारा helmholtz समीकरण का अनुप्रयोग के लिए समीकरण व्युत्पन्न हो चुका है। इसको आप एक डिब्बे में बंद कर देते हैं। चलो ये आ गया। तो जो भी आपका क्या है हमारा, जैसे D E by D T और कांस्टेंट पी को ताप गुणांक या टेम्परेचर कोफिशिएंट कहते हैं। तो equation ये वाला हमारा सेल अभिक्रिया के लिए, सेल अभिक्रिया की ऊष्मा की गणना किया जा सकता है यदि दो भिन्न ताप पर सेल का विद्युत वाहक बल ज्ञात हो। ये हुआ। और जैसे कि क्या कर सकते हैं हम, दूसरा अनुप्रयोग Gibbs Helmholtz समीकरण की सहायता से हम क्या-क्या निकाल सकते हैं। समीकरण से सेल की अभिक्रिया के लिए देखिए गणना की जा सकती, समीकरण से सेल की अभिक्रिया की गणना की जा सकती है यदि दो भिन्न विभिन्न ताप पर सेल का विद्युत वाहक बल ज्ञात हो। और क्या बोला गया है, दूसरा अनुप्रयोग क्या दिया गया है, Gibbs Helmholtz समीकरण की सहायता से del E, del S, del H का मान ज्ञात किया जा सकता है यदि डेल ए और डेल जी का तथा ताप गुणांक ज्ञात हो तो। तो इस तरीके से हम Gibbs Helmholtz समीकरण के अनुप्रयोग देख चुके हैं, पहला और दूसरा दो अनुप्रयोग देख चुके हैं। तो ये भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, आता ही है। तो इस वीडियो में ही तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।